तो जैसा कि हम बात कर रहे थे, वृषभ लगन में विभिन्न भाव में शनि स्थित होने पर, शनि की दशा आ जाने पर आपको किस प्रकार का रिजल्ट मिल सकते हैं। इस वीडियो में हम बात करेंगे नाइन्थ हाउस के बारे में। अगर किसी भी जातक का वृषभ लगन में शनि नाइन्थ हाउस में स्थित है तो शनि की महादशा आ जाने पर आपको क्या कुछ देखने को मिल सकता है, कौन-कौन से चेंजेज आपकी लाइफ में आ सकते हैं इस दशा के दौरान। तो देखिए, सबसे पहले तो शनि अगर नाइन्थ में स्थित हैं तो अपनी खुद की राशि कैप्रिकॉर्न यानी मकर राशि में ही स्थित होंगे और ऐसा शनि आपको काफ़ी ज़्यादा गॉड फियरिंग बनाएगा अपनी दशा के दौरान। आपको स्पिरिचुअल ट्रेवल काफ़ी ज़्यादा देगा, अपने काम पे फोकस देगा। इसके अलावा बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद आपको मिलेगा शनि की दशा के दौरान। आपके पिता से अच्छे संबंध रहेंगे, आप मुख्य रूप से अपने कैरियर और धन लाभ पर फोकस कर पाएंगे। इस प्रकार का शनि बहुत ज़्यादा विद्वान के रूप में आपको दिखाता है, बहुत ही एक इंटेलिजेंट पर्सन के रूप में आपको बनाता है अपनी दशा में। इसके अलावा यहाँ शनि स्थित हो तो अक्सर आपके जीवन में हार्डवर्क की प्रधानता रहती है, मेहनत की प्रधानता रहती है और आपका लक भी अवश्य साथ देता है, लेकिन जितना ज़्यादा आप हार्डवर्क करते हैं उतना ही लक साथ देता जाता है। अब आपका शनि अगर नाइन्थ हाउस में स्थित है तो इस बात के भी प्रबल चांसेज हैं कि शनि की दशा आने के दौरान आपके वर्क प्लेस में कोई ना कोई चेंज देखने को मिलेगा, या हो सकता है आप अपने करियर की वजह से या तो विदेश में सेटल हों या किसी दूसरे स्टेट में जाकर सेटल हो जाएं। इसके अलावा आपको आपके डेली का रूटीन उस पर ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा शनि की दशा के दौरान, क्योंकि आपका जो डेली लाइफ है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। आप अपने करियर के डिसीजंस किस प्रकार से लेते हैं, आप अपनी डेली लाइफ के डिसीजंस आप कौन से समय पे क्या करते हैं, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसका असर डायरेक्टली आपके करियर पर पड़ने वाला है। साथ ही शनि की दशा के दौरान आपको हमेशा आपके जो परिवार के लोग हैं, परिवार के लोग हमेशा सपोर्ट करते नजर आएंगे। इस प्रकार की स्थिति में आप बहुत सारे नए अनुभव देखेंगे। आपके जो सारे अनुभव होंगे वो आपके रियल लाइफ से संबंधित होंगे। इसके अलावा हो सकता है शनि की दशा के दौरान आप बहुत लंबे समय तक किसी एक स्थान पर स्थिर ना रहें, क्योंकि ये शनि शुरुआत में काफ़ी सारी यात्राएं देगा, हालांकि थोड़े समय बाद आपको स्टेबिलिटी भी अवश्य देगा, बट आपके करियर के लिए आपको अक्सर इधर उधर ट्रेवल करना पड़ सकता है। नाइन्थ हाउस में शनि स्थित है तो ऐसा शनि आपको करियर में ज़्यादा से ज़्यादा धन लाभ देगा, आपको दूसरों से हमेशा मदद दिलवाता है। साथ ही इस शनि की दशा के दौरान आप वास्तव में अपनी काबिलियत, अपनी क्षमता को पहचान पाएंगे, जान पाएंगे और अपनी काबिलियत पर निर्भर रहेंगे हमेशा। तो शनि की दशा के दौरान ये बात के भी प्रबल चांसेस हैं कि आप सेल्फ डिपेंड बनेंगे, आप इवन अपने खुद के एफर्ट से आगे बढ़ेंगे, खुद के एफर्ट से सेल्फ डिपेंड जीवन में बनेंगे। अब डिपेंड ये भी करता है कि आपका शनि अगर नाइन्थ हाउस में स्थित है तो हो सकता है कोई अन्य ग्रह भी शनि के साथ स्थित हो, तो ऐसे में आपका कौन सा ग्रह शनि के साथ स्थित है ये देखना बहुत अहम होगा। साथ ही शनि की दशा आपको कौन से एज पीरियड में आती है ये भी बहुत ज़्यादा मैटर करता है। हो सकता है आपको बहुत अर्ली एज में ऐसी दशा आ रही हो, या बहुत ही लेटर एज में दशा आ रही हो, या फिर मिड एज में ऐसी दशा आ रही हो।
शनि अगर यहाँ स्थित है तो निश्चित रूप से आपको सरकार से लाभ मिलेगा, आपको इवन अपने अपने लोकल जो गवर्नमेंट है उससे तो लाभ मिलेगा ही मिलेगा, आपको दूसरे स्टेट या विदेशों की सरकारों से भी आपको काफ़ी एप्रिसिएशन मिलेगा। शनि की दशा के दौरान आप बहुत ज़्यादा फोकस्ड हो जाएंगे अपने काम पे, बहुत ज़्यादा हार्डवर्क करने को देखेंगे। आप कभी भी इस दशा के दौरान शॉर्टकट का इस्तेमाल उतना नहीं करेंगे। इसके अलावा आप जितना अधिक अपनी क्षमताओं का उपयोग करेंगे उतना ही ज़्यादा आप अपनी सफलता को सुनिश्चित कर लेंगे। अब क्योंकि एज के हिसाब से भी इसका फ़र्क पड़ता है, इसलिए हो सकता है कि आपको अगर ये दशा मिड एज में आ रही तो आप ज़्यादा अच्छे से शनि की दशा को यूटिलाइज कर सकते हो। हालांकि हम इसके बारे में वीडियो के एंड में चर्चा करेंगे, लेकिन अभी हम बात कर लेते हैं शनि की दृष्टियों की। तो सबसे पहले शनि यहाँ से देखते हैं आपके इलेवेंथ हाउस को। इलेवेंथ हाउस जहाँ मीन राशि है, अगर आपका Jupiter का संबंध Saturn से है तो आप निश्चित ही शनि की दशा के दौरान काफ़ी ज़्यादा वेल्थ जनरेट कर पाएंगे। हालांकि कोई बहुत ज़्यादा भौतिकवादी जीवन जीने की प्रवृत्ति या बहुत ज़्यादा ऐसी एक्साइटमेंट वाली प्रवृत्ति आपको लाइफ को लेकर नहीं रहेगी, लेकिन फिर भी एक बहुत ही अच्छी स्थिति, एक वेल वेल कंडीशन आपकी देखने को मिल सकती है। शनि की दशा के दौरान आप धन संपत्ति के मामले में बहुत ज़्यादा भाग्यशाली साबित होंगे। साथ ही आप अपने नेटवर्क को काफ़ी अच्छे से हैंडल कर पाएंगे। हो सकता है आप राजनीति या इस प्रकार का भी कोई करियर चुन रहे हो जहां पे आपको आपकी लर्निंग्स, आपकी स्किल्स काम आने वाली हैं। इस प्रकार का शनि अपनी दशा के दौरान आपको ज़्यादा से ज़्यादा काबिलियत देता है। आप कोई रिटर्न कार्य से संबंधित हो सकते हैं, आप कोई टेक्निकल कार्य से संबंधित हो सकते हैं, या फिर आप कोई साहित्य से जुड़ सकते हैं, साहित्य से जुड़े हुए कार्य में लगे हो सकते हैं। इस प्रकार का शनि आपको इंजीनियरिंग और आपको काफ़ी ज़्यादा उन चीज़ों की तरफ लेकर जाएगा जहां ज़्यादातर आपको टेक्निकली चीज़ें या टेक्निकली काम करना ज़्यादा पसंद होता है। इस प्रकार का शनि वास्तव में आपको आपकी जो विल पावर है काफ़ी मजबूत बनाएगा, आपको काफ़ी स्ट्रॉन्ग बनाएगा, आप अपने निर्णयों में काफ़ी ज़्यादा कड़े होंगे। शनि यहाँ स्थित है तो शनि का ग्यारहवें भाव को देखना ये आपको काफ़ी ज़्यादा फियरफुल बनाएगा। ऐसे में हो सकता है कि कभी-कभी आपको नकारात्मक स्थिति भी देखने को मिले, कभी-कभी आपको कॉन्फिडेंस की कमी भी देखने को मिले। शनि की इस दशा के दौरान अक्सर आप कभी-कभी जल्दबाज हो सकते हैं, लेकिन अगर आप बहुत ही सोच समझकर और ठोस निर्णय लेंगे तो आपको आगे बढ़ने में काफ़ी मदद मिलेगी, आपको अपना कार्य समय पर करने में मदद मिलेगी। शनि की इस प्रकार की स्थिति में आप हमेशा किसी दूसरे पर डिपेंड नहीं रहेंगे, साथ ही साथ आप अपनी काबिलियत का अच्छे से उपयोग कर पाएंगे। इसके अलावा आपकी जो लर्निंग्स है, आपकी जो कैपेबिलिटी है, आपकी जो एबिलिटी है कुछ नया करने की, कुछ नया सीखने की, उसको आप पहचान सकेंगे। इसके अलावा इस प्रकार का शनि आपको आपकी रियल लाइफ, आपके रिलेशनशिप और आपको फैमिली का अच्छा सुख देगा। ऐसे में शनि की दशा के दौरान आप वास्तव में खुद पर फोकस करके काम कर सकते हैं। शनि का इलेवेंथ हाउस को देखा जाना आपको धीरे धीरे वेल्थ जनरेट करने के लिए शनि प्रेरित करेगा। साथ ही धन संबंधी मामलों में आप थोड़े कंजूस जरूर साबित हो सकते हैं, लेकिन जैसे जैसे आपकी जिम्मेदारियां बढ़ेंगी धन को लेकर या पारिवारिक स्थिति को लेकर, आप उनको पूरा अवश्य करेंगे।
उसके बाद शनि देखते हैं आपके थर्ड हाउस को। थर्ड हाउस पर शनि की दृष्टि पड़ने की वजह से यहाँ काफ़ी इंपॉर्टेंट इफेक्ट शनि देते हैं। आपके भाई बहनों, आपके पड़ोसी, रिश्तेदारों से उतना ज़्यादा अच्छा संबंध आपका कभी-कभी नहीं रहता, क्योंकि आप अपने काम, आप अपने जॉब पे ज़्यादा फोकस्ड होते हैं, लेकिन फिर भी आप थोड़ा समय उनके साथ स्पेंड कर पाएंगे। आप में काबिलियत बहुत ज़्यादा होने की वजह से आप मल्टीपल कार्य कर सकते हैं, आप हमेशा एक से ज़्यादा कामों पर फोकस करके चल सकते हैं। साथ ही आप अपने लिए कुछ नया ऑप्शन तलाश सकते हैं जॉब के अलावा भी। तो हो सकता है आप एक जगह बहुत ही फुल टाइम काम कर रहे हैं, लेकिन एक जगह पार्ट टाइम भी काम कर रहे हो साथ साथ में। तो यहाँ पे मेनली ये जो राशि है, यहाँ पर नाइन्थ हाउस में शनि स्थित होने की वजह से आपका जो हार्ड वर्क है उसकी प्रधानता आपकी लाइफ में रहेगी शनि की दशा के दौरान। और आपको ये बात बहुत अच्छे से समझ लेना जरूरी है। अगर आप हार्डवर्क नहीं करेंगे तो वास्तव में आपका भाग्य भी साथ नहीं देगा। आप जितना ज़्यादा हार्डवर्क करते जाएंगे, जितना ज़्यादा तेज़ी से आगे बढ़ते जाएंगे, उतना ही ज़्यादा आपको फ़ायदा अपने लक का मिलता जाएगा। शनि का थर्ड हाउस को देखा जाना आपको काफ़ी सारी छोटी यात्राएं करवाएगा, आपको काफ़ी बिजी रखेगा, आप हमेशा अनुशासित रहेंगे, आप में आत्मबल बहुत ज़्यादा होगा, आप में इच्छा शक्ति बहुत ज़्यादा होगी, साथ साथ में आप में निर्णय लेने की जो क्षमता है वो काफ़ी ज़्यादा देता है इस प्रकार का शनि। साथ साथ में आपको आपकी क्षमता पर डिपेंड रहना ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसके अलावा आप में अगर कोई काबिलियत नहीं भी है तो आप उस काबिलियत को शनि की दशा के दौरान धीरे धीरे डेवलप कर लेंगे। अब शनि क्योंकि आपके चार्ट में टेंथ और नाइन्थ लॉर्ड हैं, ऐसे में इस बात की प्रबल संभावना है कि आप वास्तव में अपने घर या परिवार से दूर ही सेटल होंगे शनि की दशा के दौरान। उसके बाद शनि देखते हैं आपके सिक्स्थ हाउस को। सिक्स्थ हाउस जहां तुला राशि है, यानी अपनी उच्च की राशि को यहाँ शनि देखते हैं। ऐसे में शनि हर प्रकार की समस्या जो आपकी डेली लाइफ में आ रही है, जो आपके वर्क प्लेस पे आ रही है, या आपको शत्रुओं से दिक्कत है, या आपको हेल्थ का कोई इश्यू है, आपको धन संबंधी कोई इश्यू है, इन सबको शनि दूर करने का काम करेंगे। साथ साथ में आप एक स्ट्रॉन्ग रणनीति के साथ अपनी समस्याओं को दूर कर सकेंगे। इसी तरह से कभी-कभी हो सकता है कि आपके अपने कलीग्स के साथ उतने अच्छे संबंध ना हो, अपने बॉस के साथ उतने अच्छे संबंध ना हो, और कभी-कभी आप जितना काम करेंगे उतना एप्रिसिएशन नहीं हासिल कर सकेंगे, लेकिन इसके लिए आपको परेशान नहीं होना चाहिए। शनि की इस स्थिति की वजह से आप अपने वर्क रूटीन पर ज़्यादा फोकस कर पाएंगे, अपने वर्क प्लेस पे ज़्यादा अनुशासित रहेंगे, बहुत ही समय पर काम करने को देखेंगे और काफ़ी ईमानदार भी रहेंगे। तो मेनली ये शनि क्योंकि कैप्रिकॉर्न के शनि है और ऐसा शनि ज़्यादा से ज़्यादा हार्डवर्क आपको देता ही है। इसके अलावा शनि का आपके सिक्स्थ हाउस पर एस्पेक्ट रहने की वजह से अगर किसी प्रकार के लीगल मैटर में आप फंस जाते हैं या किसी से कोई विवाद हो जाता है तो ऐसे में शनि आपकी तुरंत मदद करेंगे। आपके चार्ट में अब जरूरी है शुक्र का मजबूत होना, और आपके चार्ट में अगर शनि ऑलरेडी मजबूत है, आपको ये देखना है कि शनि यहाँ कितना स्ट्रॉन्ग स्थिति के साथ बैठा हुआ है, क्या वो वक्री तो नहीं है, क्या कोई दूसरा क्रूर ग्रह उसके साथ तो नहीं बैठा, ये सब आपको चेक करना पड़ेगा।
अब हम बात कर लेते हैं अगर किसी को बहुत अर्ली एज में शनि की दशा आ जाती है तो क्या परिणाम हो सकते हैं। देखिए, बहुत ही अर्ली एज में अगर ऐसी दशा आ जाती है तो इस बात के प्रबल चांसेस हैं कि आपके माता-पिता आपकी बहुत अच्छी केयर करेंगे। आपका जैसे जैसे एज बढ़ता जाएगा वैसे वैसे आप अपने पिता के लिए बहुत ज़्यादा फेवरेबल होते जाएंगे, पिता के लिए आपका जो लक है वो काम करता जाएगा, तो ऐसे में आपके पिता को मदद मिलेगी। इसके अलावा इस प्रकार का शनि हो तो अगर बहुत ही मिड एज में किसी को ऐसी दशा आ जाती है 20 या 25 साल की आयु के आसपास या 30 से पहले पहले, तो ये शनि की दशा आपको बहुत ज़्यादा कारगर साबित होगी आपकी लाइफ बनाने में, आपका एक अच्छा कैरियर बनाने में। हो सकता है आप बहुत ज़्यादा लोगों के साथ कनेक्टेड ना रहें कभी-कभी, या बहुत ज़्यादा लोगों के साथ बातचीत करना पसंद ना करें, लेकिन ऐसी, ऐसे समय में या ऐसी दशा में आप अपने बल पर बहुत कुछ जीवन में हासिल कर लेंगे। इसके अलावा जो वास्तव में मान सम्मान की चाहत है, जिस प्रकार का एप्रिसिएशन आपको चाहिए, उसकी चाहत आप में वास्तव में नहीं रहेगी। धीरे-धीरे आप काफ़ी ज़्यादा मैच्योर भी होते जाते हैं शनि की दशा में। साथ ही मानसिक रूप से ऐसा शनि आपको काफ़ी दृढ़ बनाता है। इसके बाद हो सकता है किसी जातक को बहुत ही लेटर एज में ऐसी दशा आ रही हो। अगर देखिए लेटर एज में अगर ऐसी दशा आ रही है, ओल्ड एज में अगर ऐसी दशा आ रही है, तो ये ज़्यादातर आध्यात्म की तरफ संकेत करती है और ऐसे व्यक्ति की तरफ संकेत करती है जो विदेशों से कनेक्टेड रहेगा, जो किसी दूसरे स्थान पर जाकर बसेगा। साथ साथ में ज़्यादातर जो ट्रैवल होंगे जातक के, वो अपने कैरियर पर्पज़ से ना होकर वो स्पिरिचुअल पर्पज़ से होंगे। लेकिन निश्चित रूप से अगर आपको ओल्ड एज में नाइन्थ हाउस के शनि की दशा आ जाती है तो आप हमेशा एक्टिव रहेंगे ओल्ड एज में भी। आप कभी निठल्ले बैठना या बहुत फ्री बैठना पसंद नहीं करेंगे। तो ये सब शनि की महादशा के परिणाम हो सकते हैं जब भी आपका वृषभ लगन में शनि नाइन्थ हाउस में हो और आपको शनि की महादशा आ रही हो।